हेलो बच्चों, कैसे आप सब? वंस अगेन वेलकम बैक आपके अमेजिंग प्यारे वाले प्लेटफॉर्म यानी पीडब्ल्यू पे। सो बच्चा पार्टी, याद है आपको एक चैप्टर जो हमने बहुत पहले किया था यानी on equality, जिसमें हम बात कर रहे थे भाई हमारे ओम प्रकाश वाल्मीकि साहब की, और साथ ही साथ हमने एक और केस डिस्कस किया था जहां पे बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है, भेदभाव होता है। और क्यों होता है? उनके रंग के बेसिस पे, कभी-कभी उनके रिलीजन के बेसिस पे, कभी-कभी उनके कास्ट के बेसिस पे। और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान खासकर बोलता है कि ऐसा कोई भी भेदभाव भारत में अलाउड नहीं है। हमने पढ़ाई की थी आर्टिकल 15 के बारे में जो किसी भी ऐसे टाइप के डिस्क्रिमिनेशन को बैन करता है, राइट बच्चा बाड़ी? चलिए तो उसी से जुड़े हुए कुछ जबरदस्त कॉन्सेप्ट्स को हम दोबारा से पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे, कुछ सवाल करेंगे, कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो जल्दी से आ जाओ आपके अपने प्यारे सुपर वाले प्लेटफॉर्म यानी कि पीडब्ल्यू पे। और मैं हूं भाई आपका अपना फ्रेंड, आपका होस्ट, आपका गोस्ट, आपका दोस्त, तो कुछ भी कह सकते हो आप मेरे को, ठीक है बच्चों? चलिए तो शुरुआत करते हैं हमारी कहानी। और आपको पता है हम लोग क्या कर रहे हैं आज। हम लोग आजकल कर रहे हैं क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट तक की जर्नी। किसकी जर्नी कर रहे हैं बच्चों? क्वेश्चन से, सवालों से कॉन्सेप्ट तक, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चंस से कॉन्सेप्ट तक, और साथ ही साथ हम लोग कर रहे हैं बच्चों हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे। साथ ही साथ हम लोग कर रहे हैं हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे, ठीक है। तो ये दो एजेंडाज है जो हम लोग आजकल के हमारे मजेदार वाले वीडियोस में कर रहे हैं, कि नहीं बच्चा वाली? चलिए तो अगर आगे बात की जाए तो आज का पहला सवाल और पहला कॉन्सेप्ट क्या है भाई, एक बार देख लेते हैं जल्दी से। इन अ डेमोक्रेसी, एक लोकतंत्र के अंदर, why is universal adult franchise important? Universal adult franchise जरूरी क्यों है? देखिए यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज को पहले अगर आप डिफाइन करेंगे तो बहुत सिंपल सी बात है कि एक ऐसा मैकेनिज्म है जहां पे डेमोक्रेसी कहता है कि एक आदमी का एक वोट होना चाहिए और उस एक वोट का एक वैल्यू होना चाहिए। That means one person one vote और वन वैल्यू, राइट। तो हमारा आज का जो जबरदस्त वाला यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का कॉन्सेप्ट है वो यही बताता है आपको। क्या बताता है बच्चों? कि एक आदमी का एक वोट और उस एक वोट का एक वैल्यू, राइट। चलिए फिर अगर हम बात करेंगे बच्चों, एक डेमोक्रेसी के अंदर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज बहुत जरूरी है, क्योंकि किस आइडिया पे बेस्ड है? ये बेस्ड है बच्चों आपके Equality के आइडिया पे। ये क्या कहता है कि इरिस्पेक्टिव ऑफ वेल्थ, कम्युनिटी, ठीक है, एवरीवन हैज वन वोट, और इस वन वोट का कितना होता है वैल्यू बच्चे? इस वन वोट का होता है वन वैल्यू। तो एक तरीके से समानता बताता है, Equality बताता है बच्चों, जब हम बात करते हैं हमारे डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स की जब हम बात करते हैं हमारे डेमोक्रेटिक इलेक्शंस की, तो इलेक्शंस के अंदर चाहे आप अमीर हैं चाहे गरीब हैं, आप किसी भी कास्ट किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, लेकिन बच्चों आपको बहुत ही क्लियर शब्दों में कहा जाता है कि डजेंट मैटर कि आप कहां से आ रहे हैं, आपके पास एक वोट होगा और उस वोट का वैल्यू वन होगा, राइट बच्चों। चलिए, तो इस वजह से ये एक Equality प्रमोटिंग कॉन्सेप्ट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारे डेमोक्रेसी के अंदर। चलिए आगे बात करते हैं। अगला सवाल कहता है कि state the two ways in which article 15 addresses inequality. दो ऐसे तरीके बताइए जिसके द्वारा आपका आर्टिकल 15 इनइक्वालिटी को हटाता है या फिर दूर करता है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। देखिए नंबर वन तरीका है कि article 15 addresses inequality in terms of discrimination based on religion, race, caste, gender, place of birth. देखिए जो आर्टिकल 15 है वो ये कहता है कि आप किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते इस बेसिस पे कि वो एक पर्टिकुलर धर्म का है, एक पर्टिकुलर कास्ट का है, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का है, एक पर्टिकुलर जेंडर का है। तो ये आपके कभी भी बेसिस नहीं बन सकते in order to discriminate against someone. उसके बाद ये कहता है बच्चे जितने भी आपके पब्लिक स्पेसेस हैं, है ना, फॉर एग्जाम्पल कुआं हो गया, टैंक हो गए, बेदिंग घाट्स हो गए, रोड्स हो गए, ठीक है, जो कि सरकार के अधिकार में आते हैं या फिर सरकारी फंडिंग से बने हुए, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट द्वारा बनाए गए हैं, गवर्नमेंट फंडिंग से बने हुए हैं, ऐसे किसी भी स्थान पे हर एक आदमी अलाउड है, it's a public place, right. और आप वहां पे भी किसी के ऊपर डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, you can not discriminate on any, uh, with anyone based on the above criteria. कौन सा criteria? Religion, race, caste, gender, community. मान लीजिए सरकार ने एक पार्क डेवलप किया, अब ऐसा नहीं हो सकता कि उस पार्क के अंदर एक सर्टेन कम्युनिटी का आना मना हो जाए, राइट। तो वहां पे सारे कम्युनिटीज जा सकते हैं, सारे रिलीजन्स के लोग जा सकते हैं, because वो पार्क एक पब्लिक प्रॉपर्टी है, सरकार के पैसों द्वारा बनाई गई है। और आर्टिकल 15 ऐसे किसी भी पब्लिक स्पेस के अंदर किसी के साथ भेदभाव करना आपको अलाउ नहीं करता, ठीक है। चलिए आगे बात करें, ओके लेट्स मूव फर्दर। फिर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन कहता है in what ways was Om Prakash Valmiki experience similar to that of the Ansaris. अगर आप अंसारीज की बात करेंगे तो हमने क्या पढ़ा था चैप्टर में, क्योंकि अंसारीज जो थे एक पर्टिकुलर रिलीजन को बिलोंग करते, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से आते हैं, इस वजह से अंसारीज को जो था बच्चों अपने लिए घर नहीं मिल पा रहा था रेंट पे, है ना, रेंट पे रहने के लिए उनके पास घर उन्हें नहीं मिल पा रहा था। तो ये एक अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। चलिए मैं फिलहाल इसको इधर से रब कर देता हूँ थोड़ा सा। ओके, देखिए मेरी आवाज बच्चे थोड़ी सी खराब हो रखी है आजकल, है ना, थोड़ी सी तबीयत नासाज हो रखी है, है ना। तो इसके मतलब बहुत सिंपल है कि आपको अभी ओ, ओमपुरी वाली या फिर अमरीश पुरी वाली आवाज सुनाई दे रही होगी, हे भगवान वो खुश हुआ, ठीक है। तो इसके लिए भैया लॉट्स ऑफ लोपोजीज। चलिए, तो अगर हम बात करें कि ओम प्रकाश वाल्मीकि को डिस्क्रिमिनेट किया गया था on the basis of his caste, ठीक है, जबकि अंसारीज को डिस्क्रिमिनेट किया गया था उनके धर्म के हिसाब से, रिलीजन के बेसिस, क्योंकि वो एक सर्टेन रिलीजन को बिलोंग करते हैं, इस वजह से उनको कोई घर रेंट पे नहीं दे रहा था, ठीक है। बेसिक सिमिलैरिटी ये है बच्चों कि अगर हम बात करें कि एक सर्टेन कास्ट में वो बॉर्न है, सर्टेन रिलीजन में वो बॉर्न है, उसके वजह से उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है, जो कि हमारा आर्टिकल 15 कॉन्स्टिट्यूशन का बिल्कुल भी अलाउ नहीं करता। Article 15 of the constitution does not allow this. फिर अगर हम बात करें ओम प्रकाश वाल्मीकि की, तो ओम प्रकाश वाल्मीकि को अपने साथ वाले बच्चों के साथ क्लासरूम में नहीं बैठने दिया जाता था क्योंकि वो एक दलित थे, ठीक है। और कहीं ना कहीं बच्चे जो उनके, आप कह सकते हो कि अगर हम बात करें जो उनके मास्टर है, जो उनके टीचर है, वो छोटे से बच्चे से झाड़ू लगवाते थे, है ना, पूरे ग्राउंड की। आप इमेजिन कर सकते हो कि इतना छोटा बच्चा अगर पूरे ग्राउंड की झाड़ू लगाएगा, उसके लिए कितना ज़्यादा टॉर्मेंटिंग है, उसके लिए कितना ज़्यादा ये एकदम गंदा काम है, है कि नहीं? गंदा काम इन द सेंस कि बेचारा छोटा सा बच्चा है, इतने बड़े ग्राउंड की झाड़ू लगा रहा है, उसके लिए कितना पेनफुल होगा ये, क्योंकि वो एक दलित कास्ट को बिलोंग करता था, इस वजह से उसके साथ ऐसा किया जा रहा था, तो जो कि सरासर गलत है, आर्टिकल 15 के हिसाब से बिल्कुल रॉन्ग है। अंसारी को घर रेंट पे इसलिए नहीं दिया क्योंकि इनका जो रिलीजन था वो बाकी लोगों से अलग था, राइट। और सिंपल सी बात करें अगर हम बच्चों, अगर जो वहां पे अपार्टमेंट्स बने हुए थे उसमें एक सर्टेन कम्युनिटी रहा करती थी, और क्योंकि अंसारियों का जो रिलीजन था वो उन वहां की कम्युनिटी से बिल्कुल अलग था, इस वजह से लोग उनको बिल्कुल भी यहाँ पे घर रेंट पे देने को तैयार नहीं थे, है ना बच्चों। चलिए, तो ये अपने आप में क्या है, आर्टिकल 15 को एक तरीके से, अ, ना मानना है और कॉन्स्टिट्यूशनली गलत है, ठीक है। तो इसके अगेंस्ट आप कंप्लेंट भी फाइल कर सकते हैं। चलिए, What do you understand by the term all personnel are equal before the law? What do you think is it, it is important in a democracy? आपको क्या लगता है इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है कि सारे लोग कानून के आगे समान है, यानी all are equal before the law, ठीक है। फिर दूसरा स्टेटमेंट कहता है, दूसरा क्वेश्चन, दूसरा पार्ट कहता है क्वेश्चन का कि why do you think it is important in a democracy? एक लोकतंत्र के अंदर आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये बहुत ज्यादा जरूरी है? चलिए बात करते हैं फटाफट से। The term all persons are equal before the law states that चाहे कोई भी सिटीजन हो, इररिस्पेक्ट उनका सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड कैसा है, सबको सेम कानून मानना पड़ता है, यानी सबके लिए कानून बिल्कुल सेम है। कोई भी ऐसा person, no person shall be discriminated, किसी को भी आप कानून की नजर में रेस, रिलीजन, उसके कास्ट, उसके कलर के बेसिस पे कभी भी डिस्क्रिमिनेट या फिर उसके साथ भेदभाव नहीं कर सकते। इवन जेंडर बेसिस पे, यानी मेल, फीमेल या ट्रांसजेंडर या कुछ भी हो बच्चे, किसी भी जेंडर बेसिस पे आप किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते, कानून हर एक के लिए एक है। The very essence of democracy is the idea of equality. जब आप लोकतंत्र की बात करते हैं तो आपके सामने सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है और वो है समानता, यानी कि Equality. अगर Equality ही नहीं है एक लोकतंत्र के अंदर तो बच्चे वो डेमोक्रेसी एक फेल्ड डेमोक्रेसी कहला सकती है, है ना।
Because it gives equality and recognition to all. कहते हैं ना कि democracy respects the freedom and dignity of an individual. एक बहुत ही बढ़िया पॉइंट है कि एक लोकतांत्रिक सरकार, एक डेमोक्रेटिक सरकार, एक इंडिविजुअल, एक इंसान के डिग्निटी का, उसके रिस्पेक्ट का, उसकी स्वतंत्रता का पूरा ध्यान रखती, पूरा ख्याल रखती है और इस बात को मेंटेन करती है कि कहीं ना कहीं किसी भी कानून द्वारा उसकी स्वतंत्रता को या फिर उसके रिस्पेक्ट पे कहीं, उसके डिग्निटी पे कहीं ठेस ना पहुंचे। इसलिए हमने संविधान को इतना फ्लेक्सिबल बनाया है, इस प्रकार से कानून बनाए गए हैं, उसमें अमेंडमेंट्स किए गए हैं ताकि भारत का जो डाइवर्स कल्चर है, जो डाइवर्स कम्युनिटीज है, उनको एक साथ एकोमोडेट किया जा सके, रखा जा सके, है ना, और कोई प्रॉब्लम भी ना हो। ठीक है बच्चों, चलिए तो अगर हम बात करते हैं, it would never have existed in the first place if there were no inequalities on the basis of race, religion and gender. बहुत सिंपल सी बात है बच्चों कि अगर <clears throat> डेमोक्रेसी के अंदर Equality मेंटेन नहीं होगा, है ना, अगर डेमोक्रेसी के अंदर ही बच्चे इनइक्वालिटीज होती रहेंगी किसी भी आधार पे, किसी भी बेसिस पे, तो बच्चे फिर वो एक लोकतंत्र सरकार नहीं रह जाएगी। लेकिन वो डेमोक्रेसी है, इसलिए इस बात को इंश्योर करती है कि किसी के साथ भी भेदभाव ना किया जाए, चाहे वो उसके कलर के बेसिस पे हो, गोरा है, काला है, है ना, या कोई और फिजिकल फीचर है। फॉर एग्जाम्पल एक बड़ा अच्छा फीचर आपको बताता हूँ। कई बार आपने एक, एक <clears throat> शब्द सुना होगा, है ना, कई बार लोग कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चे, खासकर जो हमारे ऐसे लोग हैं फॉर एग्जांपल जो थोड़े से पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अब वहां पे ना ज्योग्राफी बहुत अलग है वहां का, और वो ज्योग्राफी आपके फिजिकल फीचर्स पे इम्पैक्ट करती है। तो कई बार लोग क्या करते हैं कि नॉर्थ ईस्ट के हमारे खासकर जो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं, है ना, उनको कई बार बच्चे डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, जो कि गलत है, है ना। कई बार लोग क्या करते हैं, जबरदस्ती मजाक उड़ाते हैं ना, ऐसे आंखें, कई बार जो फिजिकल फीचर्स होते हैं अगर आप देखो तो उनकी क्यूट लिटिल आईज कई बार होती हैं, है ना, कई बार नहीं भी होती हैं। अलग अलग इंसान का अलग अलग फिजिकल फीचर है, बट एक जनरल फीचर की बात की जा रही है। लेकिन लोगों ने मन में एक धारणा बना ली, एक परसेप्शन बना लिया है, एक स्टीरियोटाइप बना लिया, ठीक है, उनके लिए एक वर्ड यूज करने लगे हैं कई बार चिंकी करके, that is hundred percent wrong and incorrect, ठीक है, जो कि बिल्कुल गलत है, बिल्कुल इनकरेक्ट है, है ना, और बिल्कुल भी यूज नहीं होना चाहिए। तो संविधान ऐसे किसी भी शब्द की, ऐसे किसी भी डिस्क्रिमिनेटरी वर्ड की इजाजत आपको नहीं देता, परमिशन आपको नहीं देता, है ना। और जो लोग ये करते हैं बच्चे, पनिशेबल ऑफेंस, इस बात को ध्यान रखिएगा कि जो भी ये करता है वो पनिशेबल ऑफेंस है, ठीक है। तो इस तरीके के शब्द आप भी कभी बच्चे अवॉइड करिएगा, इस तरीके के शब्दों को आप भी जो है ना बच्चे हमेशा ट्राई करिएगा कि आप अवॉइड करिएगा, ठीक है। चलिए, तो बहुत ही सिंपल है बच्चा पार्टी, तो <clears throat> इस चीज को ध्यान रखना है। और कभी भी इस तरीके के जो शब्द है आपके, किसी को काला बोल दिया है ना, तो इस टाइप के शब्द मत बोला करिए, ये एक्चुअली रेसिस्ट वर्ड है, है ना, और कहीं ना कहीं किसी के रंग के बेसिस पे किसी को बोलना अब सोचो जो एक्चुअली जिसका कलर थोड़ा डल है या कम्प्लेक्शन डार्क है, उसको अगर आप ऐसे शब्द से बुलाओगे काला काला करके तो उसको भी कितना बुरा फील होगा, है ना। उसका डिग्निटी पे आपने ठेस पहुंचाई, उसका रिस्पेक्ट पे ठेस पहुंचाई है, है कि नहीं बच्चों? तो इम्परफेक्शंस हर एक के अंदर होते हैं और खूबसूरती इस बात पे है कि उन इम्परफेक्शंस को एम्ब्रेस करके उसकी क्वालिटीज को देखना चाहिए, ठीक है। फिजिकल इम्परफेक्शंस हर तरीके के किसी ना किसी के अंदर होते हैं, है ना। कोई भी एकदम हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता, है ना। इवन टॉम क्रूज या ऋतिक रोशन में भी कुछ ना कुछ इंपरफेक्शंस होंगे। जैसे ऋतिक रोशन is six fingered, right, आपने देखा उसकी छह उंगलियां हैं, he it no doubt he is known as Greek god, but imperfection उसमें भी है, है ना। He is damn smart but imperfection उसमें भी है। But did he feel bad about it? No. सोचो अगर लोगों ने ऋतिक रोशन को ट्रोल किया होता है इस चीजों के लिए तो उनको कितना बुरा लगता है कि नहीं बच्चों? गांधी जी की बात कर लीजिए आप, गांधी जी क्या कोई बहुत एकदम फेयर एंड हैंडसम वाले थोड़ी थे। गांधी जी का कम्प्लेक्शन बहुत फेयर वेयर नहीं था, ठीक है, एकदम ऐसा डल टाइप का कम्प्लेक्शन था, काइंड ऑफ डल, आप व्हीटिश काइंड ऑफ कम्प्लेक्शन आप कह सकते हो। लेकिन did that make Gandhi ji like unpopular? नहीं भाई, सिंपल सी बात। और गांधी जी ने कही, गांधी जी को इनफैक्ट उनके जो डल कम्प्लेक्शन के चलते साउथ अफ्रीका में एक बार ट्रेन से बाहर निकाल दिया गया था। So Gandhi ji fought against that thing, है ना। जितने भी साउथ अफ्रीका के काले लोग थे, यानी जो ब्लैक्स थे बच्चों, उन्होंने उनके उसके अगेंस्ट फाइट किया। तो आज भी अगर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा स्लोगन चलता है कि ब्लैक लाइव्स मैटर, बिकॉज कहीं ना कहीं इस तरीके के कलर के बेसिस पे रेसिज्म हुआ करते हैं, राइट, होते हैं, बहुत जगह होते हैं। तो as a responsible citizens, as a responsible नागरिक, हमारी जिम्मेदारी है कि एटलीस्ट हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को, अपने संविधान को समझें और साथ ही साथ इस तरीके के चीजों का अवॉइड करें जो ना तो सोसाइटी के बेनिफिट में है और ना किसी और के, है ना बच्चों। चलिए तो इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है answer the following, the government of India pass the disabilities act in 1995, ठीक है। ये लॉ स्टेट करता है कि ऐसे लोग जिनके डिसेबिलिटीज हैं they also have equal rights, है ना, और सरकार को हर एक पॉसिबल एफर्ट करना चाहिए उनके पार्टिसिपेशन के लिए। गवर्नमेंट को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करनी पड़ेगी, है ना। It will have to integrate children into mainstream schools, यानी ऐसा नहीं हो सकता कि जो डिसेबल्ड चिल्ड्रन है उनको मेन स्कूल्स में ना पढ़ने दिया जाए। तो सरकार की जिम्मेदारी है कि ऐसे बच्चों को इक्वल अधिकार मिले शिक्षा का। ये लॉ ये भी स्टेट करता है कि जितने भी पब्लिक स्पेसेस हैं, बिल्डिंग्स है, स्कूल्स है, इट शुड बी एक्सेसिबल, है ना। और यहाँ पर रैम्प्स होने चाहिए जिसमें व्हील चेयर में बैठ के बच्चे जा सके या जो भी ऐसे फिजिकली हैम्पर्ड लोग हैं वो जा सके, है ना। अगर आप देखोगे बच्चों तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से सिक्योरिटी गार्ड स्टेयर से इसको उठा करके इस बच्चे को लेके आ रहे हैं। तो ये बच्चा ना व्हील चेयर पे है, थोड़ा सा फिजिकली डिसेबल्ड है या स्पेशली एबल्ड है। फिजिकली डिसेबल्ड के बेहतर शब्द है स्पेशली एबल्ड, है ना। फिजिकली डिसेबल्ड हम नहीं कहते, स्पेशल एबिलिटी चाइल्ड आप कह सकते हो, स्पेशली एबल्ड है, that's a much better word. Hindi में हम कहते हैं दिव्यांग, right. So that is specially abled child, so you can say that is specially abled child, right. तो थोड़ा सा इसमें इसके साथ हेल्थ इश्यूज है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स क्या कर रहे हैं, सीढ़ियों से इसकी व्हील चेयर को उतार के लेके आ रहे हैं। मान लीजिए एक भी सिक्योरिटी गार्ड का अगर यहाँ पे पैर स्लिप हो जाता है तो बच्चे इंपैक्ट किस पे आएगा, इस बच्चे पे, एंड वो इसका लाइफ चेंजिंग इंपैक्ट हो सकता है। हो सकता है इसको इतनी गहरी चोट लगे कि आगे कभी दोबारा थोड़ा बहुत भी जो मूव कर पा रहा है वो भी ना कर पाए। तो ये गलत है यहाँ पे, है ना। यहाँ पे क्या किया जा रहा है, लॉ को वायलेट किया जा रहा है। तो अगर हम बात करेंगे डिसेबिलिटीज एक्ट का 1995 का, तो वो कहता है कि भैया रैंप होना चाहिए, ऐसा रैंप मतलब ऐसा स्लाइड करके प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए जिससे आराम से व्हील चेयर को आप लेके नीचे जा सको, राइट। चले, सो क्या आपको लगता है कि जो लॉ स्टेट किया गया है डिसेबिलिटीज एक्ट यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया है? क्या करना चाहिए ताकि बिल्डिंग एक्सेसिबल हो जाए, राइट बच्चों। चलिए, तो अगर मैं बात करूं आपसे तो <clears throat> it is evident कि जो बॉय है फोटोग्राफ में वो डिसेबल्ड है, तो डिसेबिलिटीज एक्ट 1995 के हिसाब से यहाँ पे जो बिल्डिंग है उसको एक्सेसिबल होना चाहिए, यहाँ पे, यहाँ पे रैंप बनाना चाहिए ताकि बच्चा आसानी से मूव कर सके, लेकिन ऐसा यहाँ पे नहीं हो रहा, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करके चले, it, it is very dangerous for him, ठीक है। जो सिक्योरिटी गार्ड्स उसको लेकर के जा रहे हैं ना यहाँ पे, वो सिक्योरिटी गार्ड्स का ले जाना is not at all safe, right. ये डेफिनेट सी बात है बच्चों की, बहुत ज़्यादा डेंजरस है। अगर गलती से कुछ भी हो जाता है, कोई मिसहैपनिंग होती है, तो बच्चा बहुत ज़्यादा इंपैक्टेड होगा, है ना। एंड इस सिचुएशन का सोल्यूशन देने के लिए, to remedy this situation, government को एक रैम्प बनाना चाहिए स्टेयर्स के साथ हर एक बिल्डिंग में। इस हिसाब से क्या होगा, जिन बच्चों के फिजिकल डिसेबिलिटीज है, चाहे जिन लोगों के फिजिकल डिसेबिलिटीज हैं, वो लोग बड़ी आसानी से जो है बच्चों यहाँ पे इन रैम्प्स के थ्रू आ करके नॉर्मल चीज़ें एंजॉय कर पाएंगे, है ना बच्चों। और साथ ही साथ इनको चलने में, मूव करने में भी काफ़ी ईजी होगा, राइट। अभी रिसेंटली मैं I just went to watch a movie, right, remember which movie it was, Wakanda Forever, right. So I hope आप बच्चों ने भी देखी होगी। Uh, so I just watched, uh, went to watch in one of these famous, uh, cinema chains, है ना। तो बहुत फेमस सिनेमा चेन्स, अभी नाम नहीं ले रहा हूँ मैं इधर, हाँ, बट मूवी बता रहा हूँ, वकांडा फॉरएवर देखने गया था। So when I was booking the ticket I was really impressed. पता है क्यों आई वाज रियली इम्प्रेस्ड? जो ऊपर के रोज थे ना, उसमें से कुछ सीट्स स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए रिजर्व थे। I mean you can not book those seats, right. आप वो एकदम रो ही उन्होंने करीब 12-15 सीट्स ऑडिटोरियम में बिल्कुल फिक्स कर रखे थे for the people if they are specially abled, right. और वहां पे क्या प्रॉपर स्पेस डिजाइन था, सो दैट उनका व्हील चेयर बहुत आराम से रखा जा सके, they can be made comfortable on the seats. तो इस बात का पूरा ध्यान रखा गया था। तो आप कभी भी मॉल्स में जाइए या पेट्रोल्स में जाइए, है ना, मेट्रो ट्रेन के अंदर जाइए, तो हमेशा वहां पे अगर आप बोलोगे, रिक्वेस्ट करोगे, तो they will provide you with the wheel chairs. वो आपको व्हील चेयर प्रोवाइड करेंगे। आप वहां पर रैंप होते हैं, प्रॉपर फैसिलिटीज होती है जहां पे लोग जिसके थ्रू बड़े आराम से जो है ट्रैवल कर सकते हैं और कॉमन चीजों को बच्चे एक्सपीरियंस कर सकते हैं। और यही हमारा डेमोक्रेसी सिखाता है अबाउट Equality यानी समानता। ठीक है बच्चों, चलिए तो इसी के साथ क्वेश्चन आ जाता है हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे। क्या आ जाता है भैया हमारा आज का इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण सवाल। चलिए, so question of the day क्या कहता है? क्वेश्चन ऑफ द डे में आपको बताना है कि question is very simple, why were the Ansaris not getting a house on rent? Why were the Ansaris not getting a house on rent? ठीक है बच्चों, तो इसके प्यारे प्यारे खूबसूरत वाले अमेजिंग वाले आंसर्स कहां दोगे आप बच्चों मेरे को? ऑन द कमेंट सेक्शन। ठीक है, तो बच्चे कमेंट सेक्शन में जाइए, अपना कमाल दिखाइए, आपके आंसर्स पढ़ने में बहुत मजा आता है, आपके डाउट्स भी होते हैं तो वो भी मैं पढ़ देता हूँ, सॉल्व कर देता हूँ बच्चों, तो जरूर से चेक कर लिया करिए अपने कमेंट सेक्शन को। ठीक है प्यारे बच्चा बड़ी, चलिए तो इसी के साथ एंड अप करते हैं हमारे आज के प्यारे और अमेजिंग सुपर वाले सेशन को, एंड मुलाकात होगी आपसे अगले क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ताबड़तोड़ पढ़ाई करिए, आपके फाइनल एग्जाम्स भी आने वाले होंगे, है ना बच्चों। चलिए तो इसी के साथ मिलता हूं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए, चुस्त रहिए, दुरुस्त रहिए और अमेजिंग रहिए। बाय बाय बच्चा party, take care and stay tuned with PW. Bye.